अस्सलाम वालेकुम सभी भाइयों को, मैं हूँ शफ़ी Bengaluru से, जैसे हर बार बताता हूँ। नमस्कार, वणक्कम, सत श्री अकाल। तो <clears throat> आज आज हमारे पास आया है daiwa के daiwa के रील्स। मैं सोचा बहुत सारा मॉडल्स के भेजे हैं, लेकिन स्टॉक में जितना बुक किया था उतना स्टॉक तो नहीं मिला मुझे। चलिए, जो आया सो आया, तो देखते हैं हमारे पास क्या-क्या स्टॉक में आया है। बस daiwa के रील्स हैं और एक हमारा वो lucana का सर्फ रील जो ख़त्म हुआ था वो रीस्टॉक हो चुका है। और बाकी और एक दो मॉडल के रील आए हैं जो baitcasting reel जो उस समय मैं 3500 में दिया था, आज वही रील 2700 रुपये में है। वीडियो एंड तक देखिए और पूरा डिटेल्स के साथ देता हूँ। जो मैं जैसे बोलता हूँ, मुझे जितना कम मिलता है उतना कम आप लोगों का, मेरा कुछ भी नहीं है। तो चलिए वीडियो देखते हैं कौन सा कौन सा स्टॉक आया हमारे पास। फर्स्ट दिखाता हूँ मैं daiwa में StrikeForce। StrikeForce quantity ज़्यादा है, क्वांटिटी मिल जाएगा। वो एक मॉडल मुझे क्वांटिटी ज़्यादा मिला है। तो StrikeForce जैसे हर बार रेगुलर आता है, जो daiwa में फर्स्ट स्टैंडिंग रेंज में आता है StrikeForce, जो पहले जब शुरुआत किया 1300 में आता था, अभी शायद 1400 रुपये के ऊपर हो चुका है। प्राइस कंफर्म नहीं है क्योंकि हर बार प्राइस बढ़ते ही रहता है, पचास सौ पचास सौ। तो देखते हैं ये प्राइस क्या रहेगा, स्क्रीन पे दूंगा मैं। और इसका <clears throat> max drag वगैरह अगर पूछ रहे हैं तो इसका मैक्स ड्रैग, मैक्स ड्रैग यहाँ पे four to five kilo, four to five kilo, okay, almost one ball bearing दिया है, 370 ग्राम रील वेट है। मैक्स ड्रैग यहाँ पे मेंशन नहीं है, फिर भी थोड़ा देख लीजिए। तो रेगुलर चला हुआ आ रहा है, रेगुलर रील है, ऐसा नहीं कि कुछ न्यू मॉडल है, तो इसके बारे में कुछ ज़्यादा बोले जैसा भी नहीं है। बहुत अच्छा रील है, आप ले सकते हैं। और daiwa StrikeForce, तो ये एक मॉडल हो गया। उसके बाद के मॉडल रेंज में आता है daiwa में। मैं पहले daiwa clear करता हूँ, उसके बाद lucana, उसके बाद वो baitcasting। तो <clears throat> next range में आता है daiwa Revros RR LT, क्योंकि RR LT का मैं बहुत बार एक्सप्लेन कर चुका हूँ। बहुत स्लिम आते हैं ये रील्स खासकर, और 12 किलो के ड्रैग के साथ आते हैं, 12 किलो मैक्स ड्रैग। तो यहाँ पे देख सकते हैं डिटेल्स, 12 किलो मैक्स ड्रैग आता है इसका, ये रील का। और 12 kilo max drag, 4 ball bearing का रील है, जो cross fire L T, cross fire L T बहुत लोग को पसंद नहीं आ रहा है और ख़ुद मुझे भी पसंद नहीं आया, वो एक बॉल बेरिंग का है, तो उसीलिए वो मैं नहीं लेके आ रहा हूँ अभी। तो ये ओके है, 4 बॉल बेरिंग है, 12 किलो ड्रैग है, लाइन कैपेसिटी पूरा सब कैटलॉग में मेंशन कर दूंगा, वहाँ पे चेक करते हैं, कर सकते हैं।
और <clears throat> बहुत स्लिम है, बहुत स्लिम रील है। जैसे लाइट लाइट वेट लवर्स है, उनके लिए बेहतरीन है। और ये सॉल्ट वाटर सीरीज़ है, सॉल्ट वाटर के लिए चल जाएगा ये रील। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितना छोटा है, बहुत स्लिम है, लाइट वेट है, आराम से ले सकते हैं। बहुत अच्छा रील है, four thousand sorry five thousand series में। दिखने में फाइव थाउज़ेंड है, लेकिन बहुत स्लिम है। तो ये हो गया। और उसके बाद आता है हमारे पास <clears throat> B G B G R R L T five thousand five thousand. देखिए पावर हैंडल के साथ, power handle, aluminium knob, aluminium knob और full metal body, full metal body आता है, एल्यूमिनियम बॉडी। तो मेटल बॉडी बोलूँगा अभी मैं, एल्यूमिनियम नहीं बोलूँगा, यहाँ पे देता है एल्यूमिनियम। तो सिक्स बॉल बेरिंग के साथ आता है, जो इतना फ्री मीन्स पूरा हेयर में, पूरा हेयर में घूम सकता है। और ये खासकर बिग टारगेट के लिए बनता है ये reels R R L T, कि आपको वो बिग गेम का फील ही ना दे रिट्रीव करते समय, तो उसीलिए इतना स्मूथ बनाते हैं ये रील्स को। छः बॉल बेरिंग का है और लाइट वेट रील है, एल्यूमिनियम बॉडी दिया है, लेकिन फिर भी बहुत लाइट वेट है ये रील का। और बाकी डिटेल्स रील का वेट मैं बताता हूँ। तकरीबन रील का वेट है 295 ग्राम, 295 ग्राम रील है। और वन टाइम इन्वेस्ट है, वन टाइम इन्वेस्ट, कोई भी, कोई भी एंगलर्स ले सकते हैं हर गेम के लिए। जो लवर्स हैं वो लोग ज़रूर इसको ले सकते हैं, जो शौकीनदार हैं वो लोग। बाकी सॉल्ट वाटर के लिए नंबर वन है। स्नेकहेड एंगलर्स तो आंख मुझ के ये लेंगे, मुझे पता है, क्योंकि उतना लाइट वेट है और उतना बेहतरीन रील है वो। क्योंकि <clears throat> बहुत लोग वो क्या बोलते हैं, प्राइस नहीं देखते हैं, चीज़ अच्छा मिलना है, ये बहुत लोग देखते हैं। बहुत लोग देखते हैं कम प्राइस में, बजट प्राइस में एक अच्छा रील। तो उस हिसाब से मैं हर किसी को कुछ ना कुछ लेके आके देते रहता हूँ। तो उस हिसाब से जो प्रो एंगलर्स हैं उनके लिए बेहतरीन रील है, वन टाइम इन्वेस्ट है। और गियर इशू है 5.21 और रील का वेट जैसे मैं बताया, और इसका भी मैक्स ड्रैग आता है 12 kilo, twelve, twelve kilo max drag और 87 सेंटीमीटर, three thirty four point three inches और five plus one ball bearing है। बाकी लाइन रेटिंग सब यहाँ पे देख सकते हैं, ड्रैग। और बाकी पूरा डिटेल्स के साथ हम कैटलॉग में अपलोड कर देंगे, वहाँ पे क्लियर चेक कर सकते हैं आप। जैसे मैं बोला फुल एल्यूमिनियम बॉडी रील है, पावर नॉब है, पावर है, सॉरी पावर हैंडल, हाँ पावर हैंडल है, ये बोलना भूल गया। तो पावर हैंडल आता है, पावर नॉब आता है, एल्यूमिनियम पूरा हैंडल है पावर नॉब के साथ। बहुत स्मूथ है, बेहतरीन रील है, तो यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हैं आप। तो उसके बाद आता है सिक्स थाउज़ेंड सीरीज़ में। फाइव थाउज़ेंड सीरीज़ में बीजी बीजी मीन्स बहुत बड़ा रील आता है फाइव थाउज़ेंड सीरीज़। लेकिन ये R R L T R R means बहुत वीडियोस में मैं बताया हूँ। आर आर मीन्स वो जितना हो सकता है उसको स्लिम करते हैं काट के तो बहुत स्लिम बनाते हैं। तो सिक्स थाउज़ेंड सीरीज़ में देख सकते हैं सिक्स थाउज़ेंड सीरीज़ में सेम रील है ditto aluminium body six ball bearing है सिक्स बॉल बेरिंग और power knob power handle aluminium handle sorry power knob और एल्यूमिनियम हैंडल और power knob sorry power handle मैं भूल जाता हूँ <clears throat> कुछ नहीं कर सकते। आ, तो दो <clears throat> देख सकते हैं फाइव थाउज़ेंड सिक्स थाउज़ेंड और जैसे मैं बोला पूरा डिटेल्स वही है आ, लेकिन सिक्स थाउज़ेंड सीरीज़ है तो इसमें ड्रैग कैपेसिटी देखते हैं। इसमें भी बारह किलो ड्रैग कैपेसिटी दिया है और रील का वेट 390 ग्राम मीन्स 100 ग्राम उससे इसका रील का वेट थोड़ा ज़्यादा है और लाइन रेटिंग भी बहुत ज़्यादा है, तकरीबन 300 मीटर लाइन आ जाएगा इसमें, अगर पी लाइन ओरिजिनल आप यूज़ करेंगे तब। तो <clears throat> B G R R L T six five ये दो ही मॉडल आए हैं, दूसरे मॉडल नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या आया हमारे पास। नेक्स्ट आया है आ, <clears throat> सर्फ रील। सर्फ रील जो बड़ा बड़ा साइज़ में आता है, बहुत बड़ा साइज़ है जो सर्फ रील। और कार फिशिंग के लिए भी नंबर वन रील है, आप ये ले सकते हैं। और 15 kilo max 18 kilo max drag के साथ आता है, 18 किलो मैक्स ड्रैग है और बहुत अच्छे रिजल्ट्स इसमें आ चुके हैं, जो जीटी तक इसमें लैंड कर चुके हैं स्पिनिंग में स्पिनिंग में पॉपिंग में सब जीटी लैंड कर चुके हैं, खासकर ये हमारे अंडमान एंगलर्स। तो ये खासकर रील बनता है सर्फ फिशिंग के लिए, जो लाइव बेट स्ट्रिंगले के लिए खेलते हैं, thirty kilo forty kilo size तक भी आप इसमें निकाल सकते हैं स्ट्रिंगले को। तो क्योंकि लाइन रेटिंग इसमें ज़्यादा आता है, प्लस इसका पावर पावर बहुत है ये रील में। और इसका मॉडल आता है एस सी नाइन थाउजेंड और टी नॉब आता है, टी नॉब टी नॉब के साथ आता है, पूरा एल्यूमिनियम आता है, पावर हैंडल नहीं है, पावर नॉब नहीं है, नॉर्मल हैंडल है, नॉर्मल वो ये स्क्रू टाइप का है। तो <clears throat> ये हो गया। और जो लाइन लाइन फिल होता है यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ से स्लोप दिया है, तो आप ऑब्जर्व कर सकते हैं स्लोप। तो स्लोप दिया है ये टॉप से, टॉप से ऐसे स्लोप दिया है ताकि आपका लाइन जब कास्ट करते हैं फुल फ्रीली आउट हो, फुल फ्रीली आउट हो। और जितना आप लॉन्ग कास्टिंग मांगते हैं उतना लॉन्ग कास्ट करेगा ये। प्लस स्पूल, स्पूल डिज़ाइन भी देख सकते हैं, ये जो डिज़ाइन मैं हर बार बताते रहता हूँ, स्पूल डिज़ाइन बहुत बेहतरीन रील है। सर्फ रील खासकर ये सॉल्ट वाटर के लिए है, फिर भी कार्प एंगलर्स भी ज़रूर लीजिए, बहुत बेहतरीन है। लेकिन थोड़ा बड़ा साइज में आता है, लेकिन लाइन रेटिंग जो एक्स्ट्रा मांगते हैं उनके लिए बेहतरीन है।
जो बिग गेम कटला टारगेट कर रहे हैं, उनके लिए सबसे बेहतरीन रील है। और <clears throat> बाकी इसमें six plus one ball bearing है, एल्यूमिनियम स्पूल है और aluminium power handle zinc alloy drive gear brass pioneer gears है। अच्छा ये जो मेन गियर्स है, ये रील में मेन गियर्स ब्रास के हैं। नॉर्मल इसके नहीं है, ब्रास के हैं, थोड़ा लाइफ आएँगे। और मैक्स ड्रैग 18 किलो, रील का वेट है 632 ग्राम 632 ग्राम रील का वेट है। तो यहाँ पे डिटेल देख सक रहे हैं। बाकी जो भी डिटेल है, ये हम कैटलॉग में अपलोड कर देंगे, वहाँ पे चेक कर सकते हैं। बहुत बेहतरीन रील है, ले सकते हैं। कार्प लवर्स और surffishing के लिए बेहतरीन रील है। तो ये हो गया। और उसके बाद जैसे मैं बता रहा था bait casting bait casting reel ये बहुत सारे लोग देख चुके हैं। बाइट कास्टिंग रील जो <clears throat> एक ब्रांड में आता था, पिछली बार मैं लेके भी आया, लेकिन प्राइस थ्री थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का था। लेकिन अभी <clears throat> ये ब्रांड में आया है तो यहाँ पे देख सकते हैं T D three thousand H और मैक्स ड्रैग दिया है इसका sixteen kilo sixteen kilo max drag है 230 ग्राम का रील वेट है और six plus one ball bearing है और <clears throat> gear रोटे गियर इशू 6.31 और लाइन रेटिंग यहाँ पे दिया है 36 mm का भी लाइन अगर यूज़ कर रहे हैं 200 मीटर लाइन आराम से आ जाएगा इसमें, क्योंकि इसका स्पूल बहुत डेप्थ है 3000 सीरीज का रील है ये 3000 हमारे जो नॉर्मल बाइट कास्टिंग रील्स आते हैं 100 या 200 200 100 ये आता है 300 300 में इसका मॉडल नंबर है और इसमें लेफ़्ट हैंड राइट हैंड दोनों मिल जाएँगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप ये रील और ये पावर नॉब भी मैं इसके बारे में बताता हूँ, थोड़ा उसके बाद वो एक्सचेंज करना है। और ये जो पीछे का ये आता है, ये वाला ये वाला आता है एल्यूमिनियम में। बहुत लोग वो, बहुत कंपनीज में फाइबर का आता है, वो कट होना चांसेस रहता है। लेकिन ये मेटल के वजह से ये आपका बहुत जल्द लेग कट नहीं होगा, बहुत लाइफ आएगा। प्लस <clears throat> प्लस बहुत सारे लोग खासकर ये रील बना है सॉल्ट वाटर के लिए, जो पावर नॉब के साथ आता है, पावर हैंडल जिगिंग के लिए। लेकिन ये रील मीन्स ये कम बजट में, ऐसा नहीं कि सॉल्ट वाटर, मैं ऐसे ही बता रहा हूँ, सॉल्ट वाटर के लिए ये नॉब्स आते हैं। और ये रेंज में शायद सॉल्ट वाटर ज़्यादा लाइफ नहीं आएगा, मुझे पता है, फिर भी वो प्राइस के लिए वो काफ़ी है। और बाकी जो सब इसको ख़रीदते हैं, सब स्नेकहेड एंगलर्स ही ख़रीदते हैं, जितना मुझे पता है। तो उस हिसाब से ये पावर हैंडल, पावर नॉब वाला हैंडल आप निकाल दीजिए। इसमें एक्स्ट्रा एक हैंडल दिया है, एक्स्ट्रा एक हैंडल जो डबल हैंडल आता है, और एक अच्छा आपको <clears throat> पोच आता है, पोच के साथ। और इसमें आपको ये हैंडल दिया है, ये वाला हैंडल प्लस एक वॉशर, एक स्क्रू भी दिया है, ताकि अगर फ्यूचर में आपका गुम भी हो जाए, थोड़ा लाइफ आ जाए। तो ये हैंडल आप लोग क्या कीजिए, ये हैंडल निकाल के ये हैंडल डाल लीजिए स्नेक हेड एंगलर्स, क्योंकि पिछली बार मुझे वो बहुत सारे कंप्लेंट्स आए, क्योंकि ये सिंगल हैंडल में साउंड आता है, तो शायद सुन पा रहे हैं, साउंड आता है सिंगल हैंडल में। डबल हैंडल डालेंगे वो साउंड आना चांस नहीं है। प्लस <clears throat> तो जैसे मैं बोला price price only two thousand seven hundred rupees का आता है ये रील, जो मैं थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड में दिया। मैं वही मैं बोलता हूँ, मुझे जितना कम मिलता है, जितना कम में मुझे आता है, मैं उतना कम में देने की कोशिश करता हूँ। मेरी हर बार यही कोशिश है। पीछे जो प्राइजेस हाई रेंज में गए, जो भी लिए हैं, नाराज़ मत हुए। जैसे मैं बोलता हूँ, आज शायद ये कम में मिला, कम में दे रहा हूँ, शायद इससे भी कम मिल सकता है अगली बार, तो इससे भी कम दे सकता हूँ। तो प्राइस मेरे पास जैसे आता है वैसे देता हूँ और सीधे बता के देता हूँ, कम रहने से कम, ज़्यादा रहने से ज़्यादा। तो चलिए, जो लोग अभी ले रहे हैं शायद उनका लक है जो कम प्राइस में मिल रहा है। और <clears throat> वो हो गया राइट हैंड, अभी ये है लेफ्ट हैंड, सेम रील है, डिट्टो है, तो ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे, बस रील जैसे मैं बताया बेहतरीन रील है, ले सकते हैं। 2700 में 3000 सीरीज़ का रील आ रहा है, 3000 सीरीज़ 300 बोलते हैं, लेकिन हमारे जो नॉर्मल स्पिनिंग एंगलर्स हैं उनको बहुत लोग को ऐसे ही समझ में आता है, तो उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ। बाकी जैसे मैं डिटेल्स दिया सब वही है, लेफ्ट हैंड राइट हैंड दोनों में मिल जाएगा। आप लोग कल से बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं, जितना जल्द हो सकता है वो अपलोड कर देंगे हम। तो आज के लिए बस इतना ही है। और बहुत जल्द daiwa daiwa का जैसे मैं बोला था रॉड्स, मैं सोचा रील्स रील्स फिनिश कर लूँ, क्योंकि स्टॉक में जब देखा कम था, तो इसको फिनिश कर दूँ कर लूँ, उसके बाद वो रॉड्स करूँ। तो ये हो गया। इसके बाद रहेगा daiwa के रॉड्स फिर से जो हाई प्रोफाइल हाई रेंज में आते हैं वो वाले। तो तब तक के लिए आप इसमें से जो भी आपको पसंद आ रहा है आप ले सकते हैं। और बहुत बहुत शुक्रिया सभी भाइयों का जो इतना लाइक और सपोर्ट कर रहे हैं, शुक्रिया।